हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों बात कर रहे हैं सीरियल ghumhaikisikeypyarmain के आने वाले एपिसोड के बारे में, क्योंकि आने वाले एपिसोड जो है आपके लिए काफी कुछ इंटरेस्टिंग मोमेंट्स लेकर आने वाले हैं। अब देखिए यहां पर समृद्ध के किरदार की एंट्री सैम के नाम से हो चुकी है और यहां पर वो समृद्ध की जगह पर अब सैम पाटिल हो चुका है और एकदम बदल चुका है। ना तो उसके हाथ पैर कांप रहे हैं, ना ही उसकी आंखों में नशा दिखाई दे रहा है, बस वो एक समझदार और पार्टी करने वाला बंदा दिखाई दे रहा है जिसको दुर्वा ने तो एक ही नजर में पास कर दिया है और आने वाले एपिसोड में रिश्ता भी तय होते हुए नजर आएगा। अब दूसरी ओर यहां पर एक तरफ ईशान की बहन की शादी का रिश्ता जो है वो तय होते हुए जा रहा है, तो दूसरी ओर हमारे ईशान भाई साहब को लगता है कि सबसे पहले माफी मांगना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वेल, दोस्तों इस मोमेंट पर ऐसा ही लगता है देखकर कि ईशान को सच में सभी की टेंशन जो है अपने फैमिली से ज्यादा है। वेल, यहाँ पर सवी जो है उसके पास जाता भी है ईशान, पर सवी नहीं मिलती, केक वगैरह देकर आ जाता है और यहाँ आने वाले एपिसोड के अंदर सभी की नाराजगी कम नहीं होने वाली है। यहाँ पर सभी डिसाइड करने वाली है कि ईशान सर को मैं माफ तो कर दूंगी लेकिन अपना टीचर भी बना लूंगी और लेकिन सिर्फ अपने प्रोफेसर तक ही उन्हें रखूंगी, अपना मेंटोर मैं उनको नहीं बनाऊंगी और पर्सनली जो मेरी हेल्प कर रहे हैं वो उनसे बिल्कुल भी नहीं लूंगी, because of वो सही सभी यहां पर बिल्कुल नहीं चाहती है कि ईशान उसकी पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर करे। वेल, ये तो आप रिकैप में देख चुके हैं। मैं आपको बताने वाला हूं आने वाले इस एपिसोड के अंदर क्या कुछ खास हमको देखने को मिल रहा है, कितना कमाल का ये एपिसोड होने वाला है। अब देखिए यहां पर कहानी पूरी तरीके से जो है फिलहाल दुर्वा के कंधों पर जा चुकी है। दुर्वा कहानी को आगे बढ़ा रही है, ये नजर आ रहा है सभी लोगों को, लेकिन यहां पर दुर्वा की जिंदगी बचाएगी कौन ये भी आपको पता है। मैं ऑलरेडी आपको कई बार बता चुका हूं कि ये काम भी सभी ही करने वाली है। लेकिन यहां पर जब तक दुश्मनी थोड़ी तकड़ी ना हो तब तक दुश्मन का जो रक्षा है करने में मजा नहीं आता। अब यहां पर देखिए दुर्वा को जो है पूरी तरीके से नेगेटिव और फिर नेगेटिव के लिए पॉजिटिव को उसकी मदद करने के लिए आगे बढ़ाना है, तो सीरियल के मेकर्स को उनके बीच के तकरार को थोड़ा और बढ़ाना होगा। अब देखिए सरस्वती पूजा के अंदर जो है सभी को यहां पर कल्चरल सेक्रेटरी बनाने के बाद जो है पूरी तरीके से यहां पर सभी लोग वैसे ही गुस्से में हैं, क्योंकि पहले जो दुर्वा थी वो कल्चरल सेक्रेटरी हुआ करती थी, सभी को बना दिया गया और सभी को ईशान के साथ देखकर तो वैसे भी लोगों का खून खौल ही जाता है। ऐसे में यहां पर कई सारी चाल और साजिशें होने वाली है, कई सारी डिशेस के अंदर जो है कई सारे अलग मसाले डालते हुए नजर आएंगे एंड यहां पर बिल सभी के नाम पर फाड़ने की कोशिश की जाएगी, लेकिन यहां पर सभी का पूरा सपोर्ट करते हुए नजर आएगा ईशान, क्योंकि देखो ईशान जो है कई बार सभी के ऊपर इतने बड़े बड़े आरोप लगा देता है कि उसके बाद जब सभी के ऊपर छोटे मोटे आरोप लगते हैं तो ईशान उनके ऊपर बिलीव ही नहीं कर पाता, क्योंकि ईशान को लगता है कि सभी कुछ गलत कर ही नहीं सकती है। और इन सब चीजों के होने के बाद दुर्वा का खून तो खौलने ही वाला है, क्योंकि जब वो देखेगी कि ईशान सर एक तो मेरे रिश्ते के टाइम पर निकल गए थे वहां से और दूसरी चीज यहां पर कॉलेज में आने के बाद भी इस सभी को ही सारी तवज्जो दी जा रही है और ये सारी बातें जो है भोसले परिवार तक भी जरूर पहुंचेगी। यहां पर अक्का साहब हो, यशवंत क्यों ना हो, सभी लोगों को जो है काफी बुरा लगने वाला है इस चीज को लेकर कि आखिरकार ईशान सभी का इतना फेवर क्यों करता है और आखिरकार इतना पर्सनल क्यों हो रहा है कि उसके घर पर उसकी ताई के घर पर पहुंच गया, वहां पर जाकर उनसे माफी मांग रहा है और काफी सारी चीजें। और ये सारी चीजें जब यहाँ पर पता चली है तो यहाँ पर शांतनु भी सारी चीजें जो है हमारी ईशा मैम को बताते हुए नजर आएगा, बिकॉज उनका बेटा किस तरीके की हरकतें कर रहा है, किस तरीके से बचकानी हरकतें कर रहा है, ये बात तो बतानी बनती है बिल्कुल पूरी तरीके से। और कल जब मैं लाइव आया था साढ़े आठ बजे रात को, आप लोग अगर शायद उसमें जुड़े थे तो आपको पता होगा इसमें बहुत सारे सवाल ऐसे थे और बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि ईशान जो है ना बिल्कुल बचपना करता है और वाकई में एकदम बच्चे जैसे करके रोल जो है ईशान का दिखाया गया है। और बिल्कुल आप लोगों का कमेंट जो है मुझे एकदम सटीक लगता है, क्योंकि ईशान का किरदार जो है आज भी वो छोटा वाला पांच साल का इशू है जिसको ईशा छोड़कर चले गई थी, उसमें मेच्योरिटी तो आई लेकिन सिर्फ एजुकेशन के नाम पर, लेकिन यहाँ पर जो उसके रियल लाइफ होती है उसको लेकर वो बहुत ज्यादा गुस्से में, बहुत ज्यादा जो है पॉजेसिव हो जाता है किसी भी चीज को लेकर और बहुत जल्दी ओवर रिएक्ट कर जाता है। और यही रीजन है कि यहाँ पर सभी से उसकी अनबन चल रही है। अब देखिए मेन मुद्दे पर आते हैं तो यहाँ पर दुर्वा और सभी के बीच में जो है यहाँ पर मिसअंडरस्टैंडिंग थोड़ी सी और बढ़ते हुए नजर आएगी, लेकिन इसके बाद जो है सभी दुर्वा की ही लाइफ को बचाने के लिए प्रयास करते हुए नजर आएगी। अब यहाँ पर ईशान यहाँ पर सभी को बताने वाला है या फिर सभी को जैसे ही पता चलेगा कि दुर्वा की शादी हो रही है तो यहाँ पर पूरी तरीके से सभी जो है यहाँ पर कहेगी कि आखिरकार वो लड़का कौन है, और सभी को जब पता चलने वाला है वो लड़का कोई और नहीं समृद्ध है तो बताने की कोशिश भी करेगी, लेकिन घर वाले भला भोसले परिवार जो है आखिरकार सभी की बात क्यों मानेगा इस चीज को लेकर। अब यहाँ आज के एपिसोड में जब अक्का साहब और यशवंत सुन लेते हैं कि उन्होंने सभी का नाम लिया है तो वो सभी को चाबी का जिक्र कर देते हैं कि सभी नहीं हम चाबी की बात कर रहे थे। तो यहां पर सभी लोगों का सवाल आ रहा था कि क्या जब सभी उन्हें बताएगी तो इस हिसाब से तो बहुत आसानी होगी इन चीजों को समझने के लिए उनको और यशवंत और को, क्योंकि ऑलरेडी वो यहाँ पर जो है मंदार के मुंह से सभी का नाम सुन चुके हैं तो उनको विश्वास तो कर लेना चाहिए। लेकिन देखो यार भोसले इंस्टीट्यूशन वो लोग चला रहे हैं तो एक्सपेक्टेशन तो हमें स्टार्टिंग से उन लोगों के साथ थी कि ये लोग को जो है बहुत समझदार लोग होंगे, इतना बड़ा इंस्टीट्यूशन चला रहे हैं, खुद प्रोफेसर बने बैठे हैं, खुद बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बने बैठे हैं। बिकॉज देखो एक होता है कॉलेज का मालिक या ट्रस्टी, आप उसे मान लो एक तरफ से, वो बंदा होता है कि जो सिर्फ इन्वेस्ट करता है, उसमें कोई एजुकेशन सेक्टर में अपना काम नहीं करता है। लेकिन एक होता है जो कॉलेज का मालिक भी होता है, चेयरपर्सन भी होता है, एजुकेशन सेक्टर में भी काम करता है, तो उससे एक्सपेक्टेशन हो जाती है कि यार ये बंदा समझदार होगा बिकॉज ये सारी चीजें अकेला संभाल रहा है। लेकिन यहां पर एक्सपेक्टेशन का फायदा जो है हमें बिल्कुल भी नहीं मिला अब तक, तो यहां पर बेवकूफी करते हुए नजर आए हैं भोसले इंस्टीट्यूशन के सभी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। तो यहां पर भी एक्सपेक्टेशन हम लोग ना ही रखे उनसे तो बेहतर होगा, क्योंकि वो लोग नहीं मानने वाले हैं जब तक सभी उनको प्रूफ लाकर ना दे दे। अब यहां पर अश्विनी का किरदार आपको वीडियो कॉल पर देखने को मिला, एक दिन के लिए शूट के लिए वो आई थी, वो भी उन्होंने अलग से शूट किया और वो भारती जो पटेल है वो उन्होंने अलग से शूट किया और उसके बाद वो अलग सीरियल में अभी काम कर रही हैं। तो उनका रोल ऑफलाइन आपको देखने को नहीं मिलेगा, पर ईशा मैम का रोल आने वाले एपिसोड में फिर से रिटर्न होने वाला है। अब दोस्तों यहाँ पर बर्थडे स्पेशल की बात करेंगे हम लोग अगले वीडियो में, क्योंकि इसके बाद नेक्स्ट बड़ी स्टोरी लाइन जो है बर्थडे स्पेशल होने वाली है। तो उसके अपडेट के लिए आप लोग जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बिकॉज आपके फेवरेट टीवी सीरियल उनसे जुड़े आपके सवालों पर मैं लगातार वीडियोस बनाता रहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। दोस्तों मैं मिलूंगा आप सभी लोगों से अगले वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।